नमस्कार, कक्षा छः, एक्सरसाइज तीन पॉइंट चार का प्रश्न पाँच है। दो संख्याओं को बारे में हमने बताना है कि ये सह अभाज्य हैं या नहीं हैं। तो बच्चों आइए हम देखते हैं। सबसे पहले हम पहली संख्या है तीस और दूसरी संख्या है पैंतालीस, सॉरी चार सौ पंद्रह, दूसरी संख्या है चार सौ पंद्रह। तो आइए देखते हैं। तीस के जब सार्व गुणनखंड निकालेंगे हम, सॉरी तीस के जब गुणनखंड निकालेंगे तो वो होंगे, देखिए एक के पहाड़े में तीस आता है, एक गुना तीस, दो के पहाड़े में जाता है पंद्रह दूनी तीस, और तीन के पहाड़े में जाता है तीन दहा तीस, चार के पहाड़ में नहीं जाता, पाँच के पहाड़ में जाता है पाँच छिका तीस। इसके अलावा तीस और किसी पहाड़ में नहीं आता। हमने तीस के सारे गुणनखंड लिख लिए हैं। इसी प्रकार से चार सौ पंद्रह, पहले तो यह एक के पहाड़े में जाएगा, एक गुना चार सौ पंद्रह होता है चार सौ पंद्रह। अब यदि हम इसे पाँच से भाग करें तो देखिए पाँच आठे होता है चालीस, यहाँ से उतारा एक, चार से चार के ज़ीरो, ऊपर से उतारा पाँच, पाँच दिए पंद्रह। इसका मतलब क्या है, चार सौ पंद्रह को पाँच से भाग करके आया तिरासी, पाँच गुना तिरासी, तिरासी और किसी पहाड़े में जाता नहीं। इसका मतलब ये चार सौ पंद्रह के भी सिर्फ यही चार गुणनखंड होंगे। तो अब हम इसे लिख लेते हैं, तीस के गुणनखंड ये हैं एक, दो, तीन, पाँच, छः, दस, पंद्रह और तीस। इसी प्रकार से चार सौ पंद्रह के गुणनखंड ये होंगे एक, पाँच, तिरासी और चार सौ पंद्रह। तो अब हमें निकालने हैं बच्चों सार्वगुणनखंड। सार्वगुणनखंड कौन से होते हैं? जो दोनों में हो। देखिए एक यहाँ भी है और यहाँ भी है। इसके अलावा देखिए दो और तीन यहाँ तो हैं लेकिन नीचे नहीं है, पाँच यहाँ भी है यहाँ भी है, तो पाँच भी सार्वगुणनखंड है। इसके अलावा छः, दस, पंद्रह, तीस ऊपर तो है लेकिन नीचे नहीं है, और तिरासी और चार सौ पंद्रह नीचे हैं ऊपर नहीं है। तो सार्वगुणनखंड दो आ गए, एक और पाँच। बच्चों हमने पढ़ा था यदि दो संख्याओं का सबसे बड़ा सार्वगुणनखंड एक होगा तो वो सह अभाज्य संख्याएं होंगी, लेकिन यहाँ तो हमने देख रहे हैं कि सार्वगुणनखंड सबसे बड़ा कितना आया है, पाँच, यानी सार्वगुणनखंड सबसे बड़ा एक नहीं आया। इसका अर्थ ये है कि तीस और चार सौ पंद्रह सह अभाज्य नहीं है। तो तीस और चार सौ पंद्रह सह अभाज्य संख्याएं नहीं हैं। यही हमें बताना था कि ये सहअभाज्य हैं या नहीं है। आशा करता हूँ ये भाग आपको अच्छे से समझ आया होगा। धन्यवाद।